Electrical और सोलर प्लांट की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल वाले नोटिफिकेशन को कर लीजिए ऑन, जिससे हमारी जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं NO NC पर कि NO क्या होता है और NC क्या होता है। तो सबसे पहले इसको समझने के लिए हमें इसका फुल फॉर्म पता होना चाहिए। तो NO जो होता है उसका फुल फॉर्म होता है normally open, जो कि नॉर्मल कंडीशन में ओपन रहता है। और इसके बाद जो इसका पुश बटन होता है उसका सिंबल ऐसा होता है कि जो एक contact है वो दूसरे contact से जुड़ा नहीं होता है, ओपन रहता है। तो ये जो सिंबल है ये पुश बटन का सिंबल है। और इसके बाद जो हमारे घरों में स्विच यूज़ होते हैं वो हमारे NO स्विच होते हैं। तो ये जो सिंबल है वो NO स्विच का है, जो कि electrical में ये सिंबल बहुत ही यूज़ किए जाते हैं। और इसके बाद जान लेते हैं हम NC कि NC का फुल फॉर्म क्या होता है। तो NC का जो फुल फॉर्म होता है वो normally closed होता है, और जो नॉर्मल कंडीशन में क्या है ये क्लोज रहता है, बंद रहता है। और इसका जो सिंबल होता है उसमें एक contact से दूसरा contact नॉर्मली जुड़ा होता है, जिससे हम यहाँ पर कोई सप्लाई देंगे तो वो हमें आगे भी मिलती रहेगी। देखिए यहाँ पर जो है दोनों contact आपस में जुड़े हुए हैं। तो ये पुश बटन का सिंबल है और जो स्विच होता है उसका भी इस प्रकार से सिंबल होता है, ये आपस में जुड़ा होता है। तो ये दोनों आपस में जुड़े हैं, तो ये normally closed है, ठीक है। तो हम इसको पहले NO को समझ लेते हैं कि NO kaise work karta hai. तो देखिए जो NO का सिंबल हम ऊपर से बड़ा इधर नीचे बना लेंगे। तो इसके बाद देखिए जो NO है वो हमारे जो contact है, देखिए यहाँ पर जो गैप है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर जो फेज सप्लाई देंगे, तो जब तक हम इसको परिवर्तन नहीं करेंगे कुछ, तो जो सप्लाई है वो हमारी दूसरे contact में नहीं मिलेगी। जो सप्लाई आ रही थी हमारी यहीं पर रुक के रह जाएगी, आगे सप्लाई नहीं पहुंच पाएगी, क्योंकि ये जो contact है ये आपस में जुड़े नहीं है, ओपन है, ठीक है। तो जैसे ही हम इसको प्रेस करते हैं, ये जो पुश बटन है इसको हम जैसे ही प्रेस करेंगे तो क्या होगा, ये contact है ये आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। तो ये दोनों contact हैं जब इस प्रकार से कनेक्ट हो जाएंगे, देखिए इस प्रकार से जब कनेक्ट हो जाएंगे तो जो हमने फेज सप्लाई यहाँ पर दी है तो वो फेज सप्लाई हमें दूसरे contact पे भी मिल जाएगी। तो जो क्या होता है, जो NO push button होता है, जब तक हम उसमें कोई परिवर्तन नहीं करें तब तक वो NO रहता है। अगर हम उसमें कोई परिवर्तन कर देते हैं तो वह contact NO contact NC हो जाता है हमेशा, ठीक है। एक ही contact में दोनों सिचुएशन होती हैं। नॉर्मल में जो NO है वो अगर हम कोई परिवर्तन करते हैं तो वो उसमें NC हो जाता है, ठीक है। और जो NC होता है वो NO हो जाता है। इसके बाद हम NC को भी समझ लेते हैं। तो NC का जो पुश बटन का सिंबल होता है वो क्या होता है, जो दोनों contact होते हैं उसके आपस में जुड़े होते हैं नॉर्मल कंडीशन में, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार से जो contact हैं आपस में जुड़े होते हैं, ये हमारा नॉर्मल कंडीशन है इसकी। तो यहाँ पर जो जुड़ा है, तो अगर हम यहाँ पर फेज सप्लाई देंगे तो हमें जब ये contact दोनों जुड़े हैं तो हमें जो सप्लाई है वो आगे भी मिल जाएगी, दूसरे contact पे भी सप्लाई मिल जाएगी हमें, फेज सप्लाई जो हमने यहाँ पर दी।
ठीक है। तो क्या होता, ये ये जो contact है ये जुड़े होते हैं इसमें, तो हमारी फेज सप्लाई बाहर मिल रही है। तो जैसे ही हम इस स्विच को इस स्विच को अगर हम प्रेस करेंगे तो देखिए इस प्रकार से अगर हमने इसको प्रेस कर दिया तो क्या होगा, इसकी जो कंडीशन होगी वो चेंज हो जाएगी। तो ये जो कंडीशन है वो क्या होता है, ये contact है वो NC contact था ये नॉर्मल में, लेकिन जब हम इसमें परिवर्तन कर रहे हैं तो ये NO हो गया। तो NO हो गया तो जो सप्लाई है हमारी दूसरे contact में नहीं मिलेगी, क्योंकि ये जो contact है यहाँ से इसने आइसोलेट कर दिया, तो जो सप्लाई है वो हमें आगे नहीं मिल रही है। तो यही होता है, जो NC contact है वो NO हो जाता है जब हम उसमें कोई परिवर्तन करते हैं। नॉर्मल कंडीशन के आधार पर ही इनका उपयोग किया जाता है कि हमें किस जगह पर कौन सा स्विच लगाना है, NO लगाना है या NC लगाना है। तो देखिए जैसे हमने घरों में देखा होगा, ये वाले जो स्विच हैं सभी के घरों में यूज़ होते हैं। तो ये NO स्विच होता है, नॉर्मल कंडीशन इसकी होती है NO, लेकिन जब हम इसको ऑन करते हैं तो ये NC हो जाती है। तो देखिए इसका जो सर्किट डायग्राम होता है, सर्किट सिंबल होता है, वो इस प्रकार से होता है कि जो एक contact है वो दूसरे contact में नॉर्मल कंडीशन में टच नहीं होता है, ठीक है। जैसे हम यहाँ पर पहले वाले contact में फेस देते हैं और ये ऑफ है, तो हमारा जो दूसरा वाला टर्मिनल है वहाँ पर हमारी जो सप्लाई है पहुँच नहीं पाती है। देखिए यहाँ पर जो फेस दिया और यहाँ पर फेस दे देंगे और ये ऑफ कंडीशन पे है, बंद कंडीशन पे है हमारा, नॉर्मल कंडीशन इसकी ऑफ है, ठीक है। तो क्या है, ये जो स्विच है वो दूसरे टर्मिनल पर अपना वोल्टेज जो है वो नहीं पहुंचाता है, ये normally open है। तो इसको हम जब स्टार्ट करते हैं, ऑन करते हैं, देखिए इस प्रकार से जब ऑन करेंगे तब जो सप्लाई है वो हमारे दोनों contact में आ जाती है। तो इसका जब इसके बाद जो सिंबल है वो NC हो जाता है, NC बन जाता है ये, तो दोनों contact में हमारी इसकी सप्लाई पहुंचने लगती है। तो यही होता है जो स्विच है वो नॉर्मल कंडीशन में या तो NC होगा या NO होगा, और जैसे ही हम इसमें कोई परिवर्तन करते हैं तो वो जो NO होता है वो NC हो जाता है और जो NC होता है वो NO हो जाता है। इसी के आधार पर इनका उपयोग किया जाता है, यूज़ किया जाता है कि हमें किस जगह पर कौन सा इक्विपमेंट लगाना है। तो देखिए यहाँ पर ये स्विच है, ये इसीलिए हम नॉर्मल कंडीशन इसकी NO है। तो जब ये बंद रहता है, नॉर्मल कंडीशन में रहता है, सप्लाई को नहीं भेजता है, तब हम इसमें परिवर्तन करते हैं, तभी ये सप्लाई को ऑन कराता है, ठीक है। और इसी आधार पर होता है हमारा कॉन्टेक्टर, जो कॉन्टेक्टर में जो NO NC होते हैं उसका भी उपयोग इसी प्रकार से होता है। तो देखिए जो ऊपर वाले जो contact हैं, ये वाले जो contact हैं वो NC contact हैं। जो कॉन्टेक्टर रहता है जब ऊपर की साइड टच होगा तो ये सप्लाई है अभी एन जो ऊपर वाले contact हैं उसमें सप्लाई आएगी, ठीक है। अगर हम इस वाले में देंगे तो दूसरी साइड हमें उसमें सप्लाई मिलेगी, ये NC contact है। लेकिन जब हम इसको प्रेस करेंगे या इसको सप्लाई देंगे तो जो जब ये कॉन्टेक्टर होल्ड होगा तो क्या होगा, यहाँ पर देखिए ये कॉइल की बाइंडिंग है, कॉइल है, तो यहाँ पर एक फेस हमें यहाँ देना होगा न्यूट्रल दूसरी साइड, ठीक है। कॉइल में जब हम सप्लाई देंगे तो ये मैग्नेटिक कॉइल होती है, तो क्या करते हैं ये जो पोर्शन है इसको वो नीचे की साइड अपने साइड खींच लेती है मैग्नेटिक कॉइल। तो क्या होता है, जो ऊपर वाला जो contact है वो अभी तो NC है, लेकिन जब ये वहाँ पर इस प्रकार से प्रेस होगा तो ये जो ऊपर वाला contact है, पहले नॉर्मली ये NC था, लेकिन फिर उसके बाद क्या होगा, ये NO हो जाएगा। और जो नीचे वाले contact हैं, देखिए नीचे वाले जो contact हैं वो पहले से no NO है, ठीक है, ये नॉर्मल कंडीशन इनकी NO है, लेकिन जब ये परिवर्तन होगा, इसमें कुछ भी परिवर्तन होगा, जैसे सप्लाई जाएगी तो ये जो प्लंजर है इसमें नीचे टच होगा, तो उसके बाद क्या है, जो नीचे वाले contact जो NO थे वो NC हो जाएंगे और जो NC थे वो NO हो जाएंगे। तो इसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि जब कॉन्टेक्टर में हम सप्लाई देते हैं तो NO NC contact कैसे परिवर्तन होते हैं, सब कुछ आपको चेक करके बताएंगे। तो दोस्तों अगर आप इसी प्रकार की और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए।